जै जगदानंदी ओ मैया जै आनंद कंदी ओ मैया जै आनंद कंदी गंपा हरी हर शकर ये वाशिव हर शकर रूत्री पालंदी ओ मैया जै जगदानंदी देवी नारत शारत तुब वर दायक अभिनाभवद जन्दी ओ मैया आविनाभवद जन्दी सुर नर मुनि जन सेवत सारत पद वर दी ओ मैया जगदानंदी देवी दूम्रक वाहन राजत वीनाभद अंदी ओ मिया जगदानंदी जुमकत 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 जनननना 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 नम्ती सुर बंती ओ मैया जगदानंदी देवी बाजत तालिम्र दंगा सुरव अंडलर मती ओ मैया सुरामा अंडलर मती तोडीतान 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 तूरराडा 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 रामते शुरव देवी दूमकत जुमकत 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 पर आप विराजद निशदिन आनन्दी कावत गंगा संकर सिवत रेवा शंकर सिवत रेवा शंकर तुम भव बेट ओमकारेश्वर के दक्षिन तर्ट से आगे बढ़ेगी ओमकारेश्वर तीर्थ बड़ा पावन तीर्थ है सास्त्रों में पुराणों में इसका बहूत महत्म्य बताया गया है ओमकारेश्वर से जब हम ब्यात्रा को प्रारंब करते हैं तो आठ मिल की दूरी पर खेड़ी घाड़ नाम का स्थान आता है यहां राज राजेश्वर भगवान शीव जी का स्थान है उनका दर्शन करके आगे जाते हैं तो गो मुख घाट आता है यहां निल कंठेश्वर महादेव की स्थापना की गई है और नीचे निल गंगा का कुंड है इस निल गंगा का जल गो मुख के द्वारा मा नर्मदा जी के जल में समाहित होता है गंगा और नर्मदा का संगम होने से इस तिर्थ का बड़ा महत में बताया रहा है यहां हमारे फुर्वजों के निमित पिंडदान तरपन इत्यादी जो कर्म करते हैं हमारे पित्रू जिस लोक में होते हैं विसीदे शीव लोक को चले जाते हैं गोमु घाड से तीन मिल की दूरी पर काकरिया नाम का ग्राम आता है यहां पर गंगेश्वर महादेव विराज माने यहां पर मतंग रुशी ने तपस्या की थी महारा युदिश्टीर ने मारकंडे युदिश्वी को प्रणाम करके प्रश्ण किया मुनिवर आप हमें इस तीर्थ के बारे में विस्तार से समझाओ यहां पर गंगेश्वर भगवान शिव जी क्यों प्रकट हुए और मतंग रुशी ने किस हित्व यहां पर तपस्या की इसकी क्या कताए आप हमें स्रवन करवाए मारकंडे रुशी वोले की राजन महर्शी मतंग इस नर्बदा के तटपर आकर के कठोर तपस्या प्रारंब की थी एक समय एसा उसर आया कुछ रुशी गंड मतंग रुशी को दर्शन हे तु पधारे महर्शी मतंग ने सुचा आज मेरे द्वार पर बड़े बड़े विद्वान, संत, महत्मा, रुशी पधारे हैं इनका आथित्य सत्कार करना चाहिए सब को आसन दे करके बिठाया, सब को प्रणाम किया और निवेदन किया कि है रुशी वरो आज आप मेरा अथित्य सत्कार स्विकार करें रुश्यों ने कहा कि भगवन हमारा निया में हम प्रती दिन गंगा इसनान करते हैं यहां तो गंगा नहीं है, नर्मदा है जब तक हम गंगा इसनान नहीं करेंगे तब तक आपका आथित्य सत्कार स्विकार नहीं कर सकते हैं तो आपने दर्शन कर लिए मानो नर्मदा जी का समझो कि गंगा जी का इस जल में स्नान हो गया और आप यहां नर्मदा जी में डूपकी लगाओ और प्रेम प्रुवक मेरा अथित्य सत्कार स्विकार करो रुष्यों ने का नहीं मातमा जी हम गंगा जल के बिना नहीं रह सकते मतंग रुष्यों ने विचार किया कि रुष्य मातमा जी रुष्ट हो गए तो श्राप दे सकते मन ही मन आख मुंद करके मानर्बदा जी से प्रार्थना की है रेवा है मानर्बदा अब मैं धर्म संकट में आ गया हूँ मेरी नईया तेरे हाथ में है अब मुझे ऐसा कुछ उपदेश करो जिससे महत्मा रूष्ट नो हो और मेरा आथित्य सत्कार स्विकार कर ले मा नर्मदा ने मतंगर उष्ट की प्रार्थना को स्विकार कर लिया और मा गंगा का अवाहान किया तो वहां बीच में से गंगा की धार निकल आई और जैसे धार निकली तो गंगा जी के जल में सब रूष्यों ने सिनान कर लिया गंगा जी जो है वहां से धारा के रूप में बही तो वो पूर्वदिसागी और जाने लगी शवरुशी महत्माउ ने गंगा जी के जल में इसनान किया आथित्य सत्कार करा के वहां से विदा हो गए मतंग रुशी ने कठोर तपस्या के द्वारा भगवान शियू जी को प्रसंग न किया और वहां गंगेश और महादेव की स्थापना करके मतंग रुशी भी वहां से चले गए हे राजन ये परम पावन तीर्थ मागंगा और नर्मदा का मिलन का संगम है यहां से छे मिल जब आगे बढ़ते हैं रावेर खेड़ी नाम का एक गाउँ आता है यहां पर प्रतम बाजी राओ पेशवाजी की समाधी है बाजीरव पेशवाजी उत्तर भारत में युद्ध करने के लिए जब इदर से जा रहे थे तो यहां पर विस्राम किया था तो उस रात्री को पेशवाजी को मा नर्मदा ने दर्श दिया था सुप्ड में महराज पेशवाज ने मा नर्मदा से यही अशिरवाद मांगा कि मैं युद्ध करने के लिए जा रहा हूँ तो मुझे युद्ध में विजए प्राप्त हो वो युद्ध को जीत करके आ करके फिर यहां पर उन्होंने समाधी लिए थी राविर खेडी घार से लगबग एक मील आगे खड़क नदी का संगम है और यहां से आगे चलते हैं तो मरदाना नाम का गाउँ आता है यहां का राजा मयूर ध्वज था जिसे हम मौरद ध्वज भी बोलते हैं राजा मौरद ध्वज भी जगे मागे जोते जलावत धिल मिल रूप पकाशत धिल मिल रूप पकाशत जय जगदानन्दी जय आनंद कंदी ओ मैया जय आनंद कंदी भब्बा हरी हर चकर रेवा शिव हर शांकर दू द्रई पालती ओप जय जगदान्दी जय जगदान्दी मैया जय आनंद कंदी ओ मैया जय आनंद कंदी भब्बा हरे आरा जय जय आनंकर रेवा शिव हर शांकर दू द्री पालती ओ जय आनंद कंदान्दी कदलीगरवदंबूदंगर पुरंच प्रदीपितम् अर कुर्वे पश्यमे रदो भव आरार्तिकंशिदलीगरणम् आत्माभिवंदनम् देवाभिवंदनम् लोकाभि वंदनम् मंत्र पुष्पाँजलिम् समरपयामी यद्नेन यद्नमय जंत देवस्तानि धरमानि प्रधमाण्या सन्न तेहना कम्म हिमान सचंत्र यत्र पूर्वे साथ्याह संति देवाह एक दंताय विदमे वक्रतुन्डाय दीमही तन्नो दंती प्रजोदयात रुद्र देहाय विदमे मेकल कन्याय दीमही तन्नो रेवा प्रजोदयात मंत्र पुष्पाँजलिम् समरपयामी अम् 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 श्री सद्गुरु भ्यो नमां वक्रतुन्ड महागाय जूर्य गोटे समप्रभ निरविगनं कुरुमे देव सर्वकारि शुषर्वदां गणनात सरस्वदी रविशूक्र ब्रहस्वदी पंचेतान संस्मरे नित्यम् वेदवाणे प्रवर्दैत गुरुर ब्रह्मा गुरुर विष्णु गुरुर देवो महेश्वराद गुरुर शाक्षाद परब्रह्म् तस्मेश्री गुरुवे नमां विगनेश्वराय वरदाय सुरप्प्रियाय लंबो दराय सगलाय जगदिताया नागा ननाय शुरुतियाद्या विभुसिताया गुरे जुताया गणनात नमूनमस्ते शुक्लाम ब्रह्म विचार सार परमाम मात्याम जगत्व्यापिनिम् वीना पुस्तकदार्यनिम भयदाम जढ्यंदकारापहाम हस्ते स्वडिकमालिकाम विदददें पदमाजने संस्तिदां वंदेद्वां परमेश्वरिम् भगवतिम् बुद्धी प्रदां शारदां ओम नमा पुन्य जले देवी नमा सागर गामिनी नमो दुपाव निरमो जे नमो देवी वरंगने प्रादृत्तायो निप्यम्यं नर्मदाव भाव सैयुदां मंत्रमेना पठेत्तात सस्नानं पलमश्नुदे नमो स्तुते रिशिगणसे दसे विदे विशेशतत्रि पुरहर हरादी निजुदे नमो स्तुते सुकृत भृतां सदावरे नमो स्तुते सकलपेत्र पावनी त्वं नर्मदे पुन्यजलात्वां पशंकरोद्भवं स्दानं प्रकुर्वतो मेध्य पापं नाशयसरवतो इदाम्रम्माहरे रिदाम् इदाम्देवो महेश्वरह। इदाम् ब्राहम् निराकरं कैवल्यां गर्मदाजलं। भगवती तवतीरे निर्मात्राशन। विगता विशयत रुष्णशंपुरा मारधयामी सकलकलूष भंगे स्वर्गसो पानसंगे तरलतरतरंगे नरमदे संप्रदिं। आदव प्रम्मांड कंड त्रिभुवनें। त्रिव विवरे कल्पदासा कुमारी। मध्याने शुद्धरे वावती। सुरनदी वेद कंठो गृकंठै। श्री कंठे कन्यरूपाललेत। शिवजटाशंकरी प्रम्मशांधी। सादेवी वेद गंगा रिशकुल तरने नरमदामां पुनात। बोलियन रमदाम याकी। नरमदा जैन्ति के इस पावन परवपर सप्त दिवसियों। सिरिमदन नरमदाम महपुराण। खथा का सरवन करने के लिए हम सब या चतुरत दिवस में प्रविश करते हैं। आज आदिशक्ति भगवती सरस्वती का प्राकट्य दिवस भी है। जिसे हम पसंत पंचमी के परवक के रोप में मनाते हैं। मा सरस्वती बुद्धी की देवी है। ज्यान की देवी है। और हम सब को ज्यान भगवती सरस्वती ही देती है। तो आज कथा का प्रारंब मा भगवती सरस्वती के चरणों में शीष जुका कर बंदन करती है। अनको प्रणाम करती वे कथा प्रारंब करेंगे तो मा सरस्वती के चरणों में यह भजन प्रेंप्रुवक समर्फित करती वे हम कथा को आई है। प्रारंब करती है। प्रारंब करती है। अनिता मा गमा धनिसा धनिनी बदादा धनिनी मदादा गमा म सागवसानि धनिसा गमा धनिसा अशार दे जय हंसवादी जय वी नाधानी सार दे जय हंसवादी जय ती वी नाधार दे अशार दे जय हंसवादी जय हंसवादी जय हंसवादी जय हंसवादी क्यान धाहिं। कमाल हांस विनास नी शार दे जयांस वार जयति विनाधार नी जया सरस्वति ज्ञान दाहिन जया सरस्वति ज्ञान दाहिन कमाल हांस विनास नी शार दे जया सवार जयति विना धार नी शार दे जयास वार जयति विना धार नी मा सरस्वतिक के चरणों में नाम सिवापट पानत उभंग छे आज छायो जयती को रंग छे आज छायो जयती को रंग छे मताथ, मतनी परणों दो बखने में, जय को रेए कैरे विक्ते जाधन नजयतों जमिए लिएखन Fastे से, मुझा ते छायो के नाम तो टू कि तया भी संसर्वाइन तू को है करेंटाम्य हैं마र उन हम मुझा जानकती है सम्हों के अधनान है इस तो आए ही गहती है जुबती गाती आवचे लहरिया जुबती गाती आवचे लहरिया ताली दई दई नाचरे गुजरिया ताली दई दई नाचरे गुजरिया फुजर ठाली की फेली सुगंद छे फुप प्यारी हवाचे बसंती फुप प्यारी छे हवाचे बसंती दीट का बारा बजचे जयरि दीट का बारा बजचे जयरि और एसी बाई मीरा भगवन भक्ती करके भगवन के गोलोग धाम में कल्युग में गई हु मोहन आवो तो सरी किर्धर आवो तो सरी माधोर्या मंदिर में मिरा बैब एकली खड़ी मोहन आवो तो सरी किर्धर आवो तो सरी माधोर्या मंदिर में मिरा बैब एकली खड़ी मोहन आवो तो सही रगी धर आवो तो सही माधरे मंदिर में मिरा बैब एकली खड़ी एकली खडी रे मिरा बै एकली खडी एकली खडी रे मिरा बै एकली खडी मोहन आओ तो सही रे गिर धर में मिरा बै एकली खडी एकली खडी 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 थे कहो तो साबरा मैं बोर मुकुट बन जाओ रे पेरण लागे साब रो रे मस्तक पर रम जाओ रे मोहन आओ तो सही रे गिर धर आओ तो सही माधवरा मंदिर में मिरा बै एकली खडी एकली खडी रे मिरा बै एकली खडी एकली खडी रे मिरा बै एकली खडी मोहन आओ तो सही गिर धर आओ तो सही माधवरा मंदिर में मिरा बै एकली खडी कर दो सही खडी खडी थे कहो तो शाब ना में खाज़ा जलिया बन जाओं रे मैया जी को का एंचन खाल विराजद अगर का पूरबाती ने भगवान शीव जी की तपस्या करके उनको प्रसंद किया भगवान शीव जी ने दर्शन दिये और कहा कि वत्स वर मांगो राजा मयूरद्वज ने कहा प्रभो आप मेरे नाम से यहाँ पर इस्थापी तरकर भक्तों की पीडाओं को हरण करो भगवान ने ततास्तू कहा और वहाँ पर मयूरेश्वर शीव जी की स्थापनागर के मौरद्वज राजा भगवान के कैलास को चला गया राजन यह मौरद्वज तीर्थ से पांच मिल आगे जब हम बढ़ते हैं तो साथ पिपली घाट नाम का इस्थान आता है जो वर्तमान में तेली भट्यान नाम का जो इस्थान है इसका साथ पिपली घाट नाम था यह अंद्रबदा के तरड़ पर साथ पिपल के बड़े बड़े विशाल अवरक्ष थे कई युगों से वहाँ पर खड़े थे मारकंडे रुशी के जिराजन यहां की कथावी सुनो बड़ी प्रसिद्ध कथाए प्राचिनकाल में एक महात्मा यहां पर निवास करते थे वे महात्मा परम ग्यानी थे उन्होंने एक विशाल यगगा का आयोजन किया और उनके समीप एक ब्राह्मन आया और आ करके चरणों में गीर पड़ा महात्मा जिन का है भूदेओ उठिये आप इतने बेचेन क्यों है वो ब्राह्मन हाद जोड़ करके महात्मा जिसे विनन्ति करने लगा गुरुजी मुझे ब्रह्म महत्या का पाप लगा है वो ब्रह्म महत्या का पाप कैसे दूर हो महत्मा जिने आख मुद करके उसका जब भविश्य वर्तमान भूत देखे तो वो ब्रह्मन के सहाटवे जन्म के पाप के कारण वो ब्रह्मन आज भी दुखी है महत्मा जिने विचार किया कि इसको मैं बोल दूँगा कि जाओ नर्मदा जी जल में डुपकी लगा लगा लो तुम्हें ब्रह्म महत्या का पाप दूर हो जाएगा तो ब्रह्म महत्या के पाप से तो छूट जाएगा कि तो इसके कुछ संचित कर्म जो है उन से ये दूर कैसे होगा उनोंने एक दंड दिया और कहा कि जाओ सब तिर्थों में जाना और वहाँ पर सब तिर्थों में इसनान करके इस दंड को भी इसनान करवा देना और जहां जाओगे और इस दंड को नहलाते ही इसमें अंकूर फूटाए तो समझ जानागी कुमारी ब्रह्मात्या का पाप दूर हो गया वो ब्राम्मन महत्मा की चरणों में शीर जुका कर दंड को ले करके बिदा हो गया बद्री विशाल में गया वहां जाकर उसने डूप की लगाई गंगा इसनान किया दंड को भी नहिलाया केदार धाम गया गंगोत्री गया यमनोत्री गया काशी प्रयाग पुशकर जी तियादी तीर्थव में घुमता घुमता सारे समुद्रों में इसनान करते हुए जब नर्मदा जी के तट पर आया तो जैसे उसने नर्मदा जी के जल में इसनान किया दंड को इसनान करवाया उसमें से अंकूर फुटेने लग गए है वेसे ही वो दंड को ले करके गुरुजी के पास गया भगवान सुरुपी उनसंत महात्मा के चरणों में साश्टांग प्रणाम किया और अपने इस जीवन का सफल बनाने का मंत्र गुरु जिससे प्राप्त किया गुरु दिक्षा प्राप्त करके वो ब्राम मंदे उता ननमदा के तड़ पर यहीं पर वेड़ करके भगवान शीव की उपास ना करने लगा रिवात तप आनद उमंग चे हो आज चायो जयन्ती को रंग चे हुरिवात तप आनद उमंग चे आज चायो जयन्ती को रंग चे हुरिवात तप आनद उमंग चे आज चायो जयन्ती को रंग चे आज डोलं डमक डबाटम आज डोलं रिजंग बंजीर आज डोलं डमक डबाटम आज चनक चनक चनाचम आज चनक चनक चमाचम आत खंजिरी का वाड़क जंग चेरे आज चायो जयन्ती को रंग चेरे आज चायो जयन्ती को रंग चेरे बाच बज़ना जिसको चाहिए वो नाली बज़ना जिसको चाहिए वो नाली बज़ना बुली नर्मदा वयागी मा नर्मदा मुक्ता हस्त से दे दिये ऐसा परम पावन तीर्थ में स्नान करके जब यात्रा के मारग में हम आगे बढ़ते हैं तो छे मिल की दूरी पर बलगाउ घाट नाम का तीर्था आता है और वहाँ से जब आगे बढ़ते हैं निवाडी टोला घाट आता है जिसको हम नावड़ा तोड़ी के और उससे आगे बढ़ते हैं तो मारेवा का सहस्त्र धाराओं में बहन होता है सहस्त्र धारा में बेती है वहाँ से जब हम आगे बढ़ते हैं शाटक नदी के संगम पर सटकेश्वर तिर्थ में हम आ जाते हैं वहाँ से आगे बढ़ते हुए हम कठोरा नाम का जो गाउं है वहाँ पहुच जाते हैं इसके बीच में सटकेश्वर और कठोरा के बीच में जहां पर हम बेट करके मारेवा के पुनित चरीत्र को श्रवन कर रहे हैं यहां पर इसनान करते हैं यह घाट भी परम सिद्धी को देने वाला हैं और कठोरा के पास में ही ग्यारह लिंग नाम का इस्थान हैं यहां पर एकाद शुरुद्र प्रकट हो करके मा नर्मदा को पावन करते हैं मारकंडे रुशी केते हैं कि मा नर्मदा का जो दक्षिन तठे है वो भक्ती का तठे है और उत्तर तठे है वो ग्यान का तठे है दक्षिन का तठे है वो पित्रु लोक को प्रदान कराता है यहां पर इस एकादस रुद्र तीर्थ में आकर की राजारंती देवने यग्न्य प्रारंब किया था युदिष्टीर महराजने का अवगवन ये तो तुम त्रेता युग की कथा बता रहे हो ये घटना तो त्रेता युग में हुई थी क्या कारण था कि आयोद्या के नरेश रजारंती देव को नर्मदार्मदा का तठका आस्रे लेना पड़ा मारकंडे रुशी के तेह की राजन रजर रंती देव बड़े धार्मिक राजा था धर्म रक्षा के लिए अपना सब कुछ ने उच्छावर कर दिया था बारह वर्ष तक अकाल गिरा राज खजाने से प्रजा का पालन किया पुरा राज खजाना खाली हो गया रजर रंती देव अपने गुरु देव के सुपुर्द राजधानी को सब करके तिर्थाटन के लिए निकल पड़े एक इस्थान पर जा करके मधुकडी करी पाज घर से भोजन मांग करके लाए परिवार के लिए और जैसे भोजन करने के लिए बैठे एक माहतमा आए अरे भगत राज बड़ी जोर से भूक लगी कुछ भोजन मिल जाए तो तुरुपती हो जाए बहुत दिन से भूका हूँ राजा ने उन माहतमा का सतकार किया उस में से आदा भोजन माहतमा जी को दे दिया फिर भोजन करने के लिए बैठे माहतमा जी चले गए इतने में एक गदहा आया और धर्गती पर आकर के लोटने लगा उस गदे को देख करके बजरंती देव ने जो भोजन बचाता उसमें थोड़ा भजन उसको खिला दिया अपने कमंडल उससे जल पिला दिया गदह सुस्त हो कर वहां से भाग गया फिर सेश भोजन को ले करके बांट करके जब खाने लगे इतने में एक चांडा ला गया महराज रंती देव की जय हो मैं बहुत धुन से भुका प्यासा हूं कई अन्न के दर्शन नहीं हुए कुछ भोजन मिले जाए तो बड़ी कृपा होगी जो शेश भोजन था वो भी राजा ने उसको दे दिया वो भोजन ले करके वहां से चल पड़ा निकल गया अब राजा के पास सिर्फ कमंडलों में जल बचा था जेसे ही जल पीने लगे इतने में एक कुटा आया और वो तड़पने लगा जमीन पर लोटने लगा राजा ने वो जल भी उसको पिला दिया राजाने का हरी इच्छा बलवान ये है दान की महता इसको बोलते हैं दान जो कुछ हमें मिला है वो हमारा नहीं है सब को बाट कर खाएंगे तो वो धन हमारा बढ़ता जाएगा मुक्त हस्त से दान करो रजरन की देव ने अपना सब कुछ शर्ट दान कर दिया जो भोजन मिला था वो भी दे दिया अब राजा के पास कुछ नहीं बचा उन्होंने भगवान से प्रार्थना की है भगवान आज मेरे भाग में एकादसी करने का लिखाएं इसलिए मैं एकादसी कर लूँगा आज मेरे नसीब में भोजन नहीं है तेरी महिमा निरा लिए वहीं पर भगवान शंकर जी प्रकट हो गए राजा को अशिरवाद दिया राजा को आदेश दिया कि तुम यहां से दक्षिन तटपर मानरमदा के तटपर जाओ और वहां पर जा करके यगने की तैयारी करो रंति देव ने कहा भगवन मुझसे भूलो गई ऐसे तपस्वी महत्मा को मैंने असली पर चड़ा दिया अब आप को मैं मुप्त करता हूँ आपने चोरी नहीं किये असली चोर तो पकड़ में आ गए मांडवे रुशी के गले से फंदा निकाला वहाँ से सिदे मांडवे रुशी यहाँ पर आये नरबदा के तटपर और उग्रत बड़ा तीवर तप प्रारंब किया और भगवान शीव जी को मनाया शीव जी का अशिरवाद प्राप्तगर के मांडवे रुशी भगवान के कैला सधाम को चले गए जब से इस तिर्थ का नाम मंडव्यतिर्थ पड़ा इससे दो मिल आगे हम जाते हैं सुर्ण दीप पिर्थ आता है जहां पर शाली वाहान नाम के भगवान शीव जी वहां पर विराजमान है और वहां से आगे चलते हैं यहीं पर हिरन्य गरभा नाम की नदी का संगम मानरबदा के साथ होता है और यहां पर पुर्ण मासी संक्रांती अमवस्या चंद्रकरण के समय पर इसनान करने से पिंडदान करने से तरपन करने से मुक्ती मिलती है जैसा मानरबदा का यह परम पवित्र तठ और पवित्र तीर्थ हम सबको भक्ती और मुक्ति प्रदान कराता है तो सदेव मारेवा के गुण गाते जाना चाहिए मारेवा को मनाते जाना चाहिए मारेवा का आस्रे छोड़ना नहीं चाहिए रेवा देने वाली है हम तो लेने वाले है रेवा देने वाली है हम तो लेने वाले है रेवा देने वाली है हम तो लेने वाले है रेवा देने वाली है हम तो लेने वाले है लेने वाली हैं हम तो लेने वाले हैं आज खाली हात नहीं जाना जिसको चाहिए वो ताली बदाना बजाना जिसको चाहिए वो ताली बजाना भईया देने वाली हैं हम तो लेने वाले हैं तो आज खाली हात नहीं जाना आज खाली हात नहीं जाना जिसको चाहिए वो ताली बजाना भईया जिसको चाहिए वो ताली बजाना रोज रोज बागने का जट जट भी थोड़ में रोज रोज बागने का जट जट भी थोड़ को रोज रोज बागने का जट जट भी थोड़ को जिसे जितना चाहिए वो भाईया में छोड़ें जिसे जितना चाहिए वो भी थोड़ें आज ए समों का है किसने किस को रोका है आज खाली हात नहीं जाना बिल्कुल दोने हाची दे जो जो भाईया से भागना चाते है जिसको चाहिए वो हात उताना भाईया देने वाली है हम तो लेने वाले है भाईया देने वाली है हम तो लेने वाले है आज खाली हात नहीं जाना जिसको चाहिए वो हात उताना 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 आपका अश्चिरवाद आपका वचन सीरोधारी है पर मुझे बताओ आज की तारीक में मेरे पास कुछ भी नहीं है शीव जीने का तुम जाओ वहाँ पर जाकर के बेड़ जाओ मेरी अग्या से सब व्यवस्थामा हो जाएगी महीं पर एका द्रश रुद्र प्रकट हुए और राजा राजनति देव का यग्य संपन कराने लगे जिसे राजनति देव ने यग्य प्रारंब किया उनके यग्य को विद्भूंस करने के लिए राक्ष शिगन आ गए एका द्रश रुद्र ने उस यग्य की रक्षा की और उस इस्थान को चीर करके इस इस्थान को नर्मदा के बीचो बीच में इस्थापित कर दिया जहां पर कोई देत्य कोई राक्ष शिगन सकी है रजा रंति देव के यग्य समापन होने पर यग्य कुंड से एक शिव लिंग निकला जिसको बिलमाम्रतेश्वर महादेव के हुए है गुप्त जोतिर लिंग के रूप में भगवान शिव जी प्रसन्न वे रजा रंति देव को आसिरवाद दिया और वो दुरुभिक्ष आकाल दुर हो गया राजा कई राजधानी में बड़ा उत्सव मनाने लगे राजा को खोया वा राज जब उन्ह प्राप्त हो गया राजा रंति देव जीवन भरदान करते रहे और अन्त में भगवान के केलास धाम को चले गए महाराज रंति देव ने बिल्व फल और आम्र फल से यग ने संपन्न किया इसलिए इनका नाम बिल्वाम्र तेश्वर महा देव बन गया बारह जो तिर लिंगों का दर्शनगर के जब तक इनका दर्शन नहीं करते तब तक उसका पूर्ण्य नहीं मिलता है यह मौक्ष प्रदान करने वाला है यहां से आगे हम बढ़ते हैं तो छे मिल की दूरी पर ब्रह्मा वर्त नाम का तीर्थ आता है जिसको ब्राह्मन गाउन के नाम से हम जानते हैं इस छेत्र का नाम ब्रह्मा वर्त क्यों पड़ा इसकी रिवा खंड में एक कथा आती है मारा यहां पर ब्रह्मा जी सदेव निवास करते हैं और यहां पर ब्रह्मेश्वर नाम से संकर जी है जो गुपतेश्वर के नाम से प्रसिद्ध हैं ब्रह्मा जी के पाँच मुख थे जब भगवान के आदेश से स्रश्टी की रचना करने के लिए आदेश हुआ तो इनकी पुत्री जो सरस्वती प्रकट हुई थी पराम सोंदर्यवान थी तो ब्रह्मा जी के एक मुख से काम वासना जागरत हुई और अपनी बेटी की तरफ कुद्रश्टी डालने लगे शंकर जी को क्रोधाया और इनका सीर धड़ से अलग कर दिया अपनी बेटी के साथ कुद्रश्टी डालते हो जाओ आज से तुमारा कोई पुजा नहीं करेगा तुमारा कोई मंदिर नहीं होगा तुमारी अग्रपुजा नहीं होगी ब्रह्मा जी ने सीर चुकाया और शिवजी को बोला कि प्रभो अब मुझे मुक्ती का उपायवता इस पाप का प्रक्षालन में कैसे करूँ इसलिए संसार में ब्रह्मा जी का एक अहीं मंदिर है पुष्कर जी में उसके बाद कहीं भी ब्रम्मा जी का मंदिर आपको दर्ष्टी गोचर नहीं होगा शीव जी ने कहा कि मा नर्मदा के तटपिर जाओ मेरी मानस कुत्री है नर्मदा के समान उन्मे देने वाली कोई नदी नहीं है तुम वहां जाकर सदा निवास करो और वहां पर जाकर जल्बे सनान करो और मेरे नाम का जब करो ब्रम्मा जी वहां से यहां पर आए और यहां पर आकर ब्रम्मा जी ने तफस्या प्रारंब की और गुपतेश और महादियों की इस्थापना की राजन जब इतना पावन तीर्थ हो गया तो यहाँ पर एक कथा और प्रशिली थे इस तीर्थ के समी पे ही पत्रेश्वर महादेव की इस्थापना की युदिश्टीर महाराज ने कहा ये पत्रेश्वर कौन है और इन्होंने शियुजी की तपस्या क्यों की इस्थापना क्यों की तब हो बोला कि राजन ये पत्रेश्वर चीत्र सेन गंधर्व के पुत्र थे और देवराज इंद्र का परम मित्र था ये पत्रेश्वर बड़ा सुन्दर था वेसे तो गंधर बगण सुन्दर होते हैं पर उनमें भी परम सुन्दर था ये एगिन अपने मित्र इंद्र के साथ अपने पीता चीत्र सेन के साथ श्यूजी की सभा में गया उस्यूजी की सभा में स्वर्ग की परम सुन्दर अपसरा मिनका अंद्रत्य कर रही थी मिनका के सुन्दर्य रूप माधूर्य और लावन्य को देकर पत्रेशर उप पे उस पर मोहित हो गया जब देवराज इंद्र ने देखा कि आरे श्यूजी की सभा में ये पत्रेशर क्या कर रहा है उसे समझाया किन्तु इंद्र की बात न मानी तो इंद्र ने करोध में भर करके उसको श्राप दिया कि अरे तुम मर्तिव लोग के मनुष्यों की भाती कर्म कर रहा है जा तुझे मनुष्य योनी में जाना पड़ेगा श्राप को सुनते ही पत्रेश्वर इंद्र के चर्णों में गीर पड़ा और प्रार्थना करने लगा शमा मांगने लगा तब देवराज इंद्र ने कहा कि श्राप का फल तो तुमने भोगना ही पड़ेगा मर्तिव लोग में तो जाना पड़ेगा देखो भाईया मर्तिव लोग में शीवता नया मानर्मदा है उनकी महिमा अपार है तुम उनके तटपर बारह वर्षत तक ब्रम्मस जर्य से रहो और शीव जी की आरादना करो इस कर्म से तुमारा कल्यान होगा और तुम सब पापों से मुक्त हो जाओगे और पुन अपने गंदर वो लोग की तुमको प्राप्ति हो जाईगी महाराज इंदर की अग्या को शीर धारिय करके पत्रेश्वर देखते ही देखते स्वर्गस से गीर गए और मुरत्ति लोक में आ गया मनुश्योंनी में जन्म ले लिया यहाँ पर अपने नाम से शीव जी की इस्थापना की और उनकी अराधना उपासना करने लगा भक्ती करने लगा सईयों की बात देखिए आखेट खेलते खेलते वो महराज अपनी रानी को लेकर इसी वन में आए इसी इस्थान पर आए जहां इसने वानरी की योनी से इसे मुक्ती मिली थी वेदा के संगम पर आए महराज ने रानी को कहा कि आप यहां पर रुको मैं आखेट खेल के आता हूँ जब तक तुम यहां पर वन में विहार करो रानी को छोड़ करके राजा तो आखेट के लिए चल पड़ा नर्मदा जी का किनारा वेदा का संगम फल पुश पोशे नमित व्रक्ष छोटी छोटी प्रवत स्रेणिया बड़ा आलोकिक द्रश्य देखा रानी आनन्द में भर कर इदर उदर उचलने लगी तहलने लगी तहलते तहलते उन बांसों के जुंड में चली गई वहाँ जैसे ही उसको पूर्व जन्मकी इस म्रत्य आई कि मैं पहले वानरी थी इसी वन में रहती थी और यहीं पर वांसों के जुंड में फस करके मेरी म्रत्य हो गई जब रानी ने ध्यान लगाया तो देखा कि मेरा हड़ियों का जो धड़ था वो तो नर्मदाजी के जल में चला गया कि तो मेरा मुख अभी भी बांसों के बीच में फसाए ढूणने लगी खोच्ती खोच्ती उन बांसों के बीच में गई तो दो बांसों के बीच में वो खोपड़ी कंकाल रूप में फसी हुई थी अपने हातों से निकाला और उस नर्मदाजी के जल में प्रवाहित कर दिया जैसे ही उसकी खोपड़ी नर्मदाजी के जल को इश्पर्स किया वेसे ही उस रानी का मुख जो है बड़ा सुन्दर बन गया इतने में महराज हमां आ गए उन्होंने देखा अरे पुछा कि अरे रानी ये आपका मुख इतना सुन्दर इतना सुन्दर यवान कैसे हो गया तो रानी ने अपने पिछले जन्म के पूरी कथा महराज को सुनाई राजा इस बात को सुनकर परमानन दित हुए और उन्होंने में अपना राजब काज छोड़ करके नरबदा के तट पर आकर भगवान शीव की उपासना करने लगे हे राजन ये ऐसा परम धाम परम पवित्र मानरमदा का तट हम सब को भक्ती मुक्ती प्रदान करता है यहाँ पर इसनान करके शीव जी का पुजन करके जब आगे बढ़ते हैं तो चार मील की दूरी पर मांडव्य रुशी का आसरम आता है यहाँ पर मांडव्य रुशी ने तब किया था यहाँ पर विशोक संगम है यहाँ विशोके स्वरस्यू जी का मंदीर है और यहीं पर विभंड़क नाम के एक मुरी ने भी तबस्या की यहीं पर वशिष्ट की पत्नी अरुंधती ब्रह्मा की पत्नी सावित्री कश्चप की पत्नी दीती आदी देव पत्निया रुशी पत्नियों ने तफस्या करके सिद्धी को प्राप्त किया था मंड़वे रुशी ने तब किया था मरकंडे रुशी केते हैं कि सुनू एक बार मंडव व्यरुशी वन में आस्रम बना करके तफस्या करते रहें राजा के खजाने से चौर आये चौरी करके मालन के पास छोड़ करके छीप गए राजा के सेनी खोशते खोशते आये तो राजा के अस्रम में राज खजाने का ठन रखा देखा और इन महात्मा को आँक मुन्दे विये बेठे ओठे देख करके कहा कि ये चोर है ये हमको देखकर आँख मुंद करके बेट गया है सेनी को ने कहा खड़े हो उठो तुमने चोरी किये चलो हमारे साथ महराचे पास वहाँ तुम्हारा नियाय होगा रुष्य ने का भाई मैंने नहीं देखा ये धन कौन लाया है मैं तो ध्यान मियान मैं सेनी क नहीं माने पकड़ करके रुष्य रुष्य को ले करके गए राजा के पास राजा ने कहा कि इन महत्मा को शुली पर चड़ा दो उनको शुली पर लटकाने लगे इनके फुत्र थे नारायन जब उन्हें मालूम पड़ा कि राजा ने मेरे पिता को शुली पर लटकाया है बड़े बड़े रुष्य महत्मा के साथ नारायन इनके पास आया और कहा कि बोलो राजा को हम क्या दंड दे हम स्राप से इस राजा को का सर्वनास कर सकते हैं मांडवी रुष्य ने कहा नहीं इसमें राजा का दोश नहीं मेरा कुछ कर्म बाकी होगा मेरे कुछ पाप बाकी होंगे इसलिए राजा ने मुझे शुली पर लटकाया है मांडव वियरुशी सुली पर लटके विए ध्यानस तवस्था में सीधे यम्राज के पास पहुँच गए और डाटते विए का यम्राज बता मेरा कौन सा पाप था जिसके करण आज तुने मुझे सुली पर लटका दिया मुझे यहां तक बताई जन्म में ऐसा कोई कर्म नहीं किया जिसके करण मुझे ये सजा मिले और न मेरे पूर्व जन्म के से कोई कर्म है जिसे करन मुझे ये सूली पर लटकाने की सजा मिले फिर बता तुने मुझे इस सजा क्यों दिये यमराज ने का महराज चमा करे यहाँ पर नियाए होता है राजा आए, चोर आए, संत आए, महत्मा आए, कोई भी जिवात्मा आती है उसके हैसाथ अन्याए नहीं होता है यहाँ न्याए ही होता है आपने बच्चपन में खेलते खेलते एक रुशी के आसरम में गए थे वो महत्मा तपस्या में लीन थे और ऐसे तपस्या में समाधी लगी उनको कि उनके उपर दिमक ने अपना घर बना लिया सिर्प उनकी नाख और दो आँख दिखाई देती थी बाकी शरीर पुरा वो दिमक की बाबी से ढख गया था और तुम खेलते खेलते गए उन रुशी की आँख में तुमने काटा चुब होया था उस पाप के कारण तुमको शूली पर चिरानी की सजा मिली है रुशी ने कारे मुझे एक बाद बताओ तुम्हारे सास्त्रों में लिका हुआ है की नहीं बालक के द्वरा कोई अपराद होता है वो ख्षम में होता है वो अपराद की सजा नहीं मिलती है क्यों बच्पन जो होता है बालक होता है वो ना समझ होता है मेरे बाल्यकाल में मेरे हाथ कर्म हुआ वो शमा के यूग यह था उसके बावजुद भी तुमने मुझे सजा दी है इसलिए मैं तुझे स्राप देता हूँ कि जा तुझे धर्ती पर जाकर के मनुश्योनी में जन्म लेना पड़ेगा आख खोल करके देखा वो राजा लोड करके आया मांडवी रुष्योनी से छमा मांगने लगा हे महत्मन मुझे छमा करो मांडवरा मन दिर में मिरवाए गिरी खड़ी मांडवरा मन दिर में मिरवाए गिरी खड़ी मारकंड़ा रुष्य के कहीं की राजन जो इस तीर्थकी में कथा आपको बतलाने जा रहा हूँ ना बड़ी विजित्र कथा ध्वापर युक के दीतिय चरण में ब्रह्मा जी के कमंडल से निकल करके ये ब्राम्मी नदी आकर के मानर्मदा में समागम किया जिसे वेदा नदी केते हैं ये वेदा का संगम बड़ा पावन और पुवित्र करने वाला है यहां पर मंकनक नाम के एक रुशी थे भगवान शीव जी की कठोर तपस्या की थे चीर काल तब आराधना करते रहे जिसके कारण शीव जी की कृपा से भगवान शंकर के विश्व रूप के दर्शन हो गए और जब से इन्होंने विश्व रूप के दर्शन करे तो इनकी समध रष्टी बन गई जिदर दर्शन जाल देते हैं उदर शंकर जी शंकर जी दिखाई देते भगवान के विशुरूप के ही दर्शन करते थे और दर्शन करने के बादे के बादे तल्लीन हो जाते थे कि उस रूप को देख करके नाचने लगते थे तो नाचते रहते थे तो कई कई दिन तो नाचते ही रहते खाना पीना सोना बेटना उटना सब भूल जाते थे और जिदर जाते उदर भगवान के शियूजी के विशुरूप के दरशन करते थे ऐसे प्रस्वी पर घुमने लगे इनको नाचे देख करके जो इनके पास आता था इनके संपरक में आता था वो भी नाचे ने लग जाता था ऐसे करते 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 सारा विश्व इनके साथ नाचे ने लग गया ब्रह्मा जी घबडाए अब क्या होगा स्रश्टी का कारे कैसे चलेगा सब नाचने लग जाएंगे, सब तल्लीन हो जाएंगे सब भगवान के कैलास धाम को चले जाएंगे तो स्रश्टी कैसे चलेगी, स्रश्टी का कारे कैसे होगा द्योता घबडाये, ब्रमा जी को साथ लेकर कैलास पर गए भगवान शियो जी को प्रणाम किया भुले बाबा इस बार धरती पर एक बड़ी विचित्र घटना घट रही है तो आपको ग्यात है यदि सब्वरा विश्व ही नाचने लग जाएगा तो स्रश्टी का कारिय कैसे होगा और वो रुशी आपके परमभक्त है तो आप कुछ ऐसा करो जिस इस भक्त को आपका धाम मिले और संसार अपने कारिय में लग जाएगा शिव जी सब्देवताओं को ले करके इस इन रुशी महत्मा के पास आए जब शंकर जीक स्वयम सामने आ गए तब भी वो नहीं देख रहा है भगवान की तरफ की भगवान शंकर मेरे पास आ गए वो तो अपनी तलिनता में नाचता ही रहा उसके संग में जितने ते सब नाचने लगे शंकर जी ने पुझा मुनिवार आप क्यों रित्य करते हो नाचते नाचते महर्शी केते हैं कि आप कोने में आपको नहीं पैचानता बोलो जिन शंकर जी की जीवन भर तपस्या की उनके कुर्पा प्रसाद से ये अशिरवाद मिला और रित्षी केते हैं कि मैं आपको नहीं पैचानता आप कोने मैं तो अपने शरीर में संप्रुन विश्व को मान करके आनंद के कारण नाच रहा हूँ मुझे इस संसार से क्या लेना है आप से क्या लेना लेना है मैं तो अपनी मस्ति में नाच रहा हूँ भगवान ने इतना सुनते ही अपने अंगुडे से ताड़न किया जिससे उनके शरीर से भस्म ही भस्म निकलने लगी तब रुशी ने उनको पहचान लिया प्रणाम किया और उनकी स्तूती की और वही पर मंकनेश और शिवजी की स्थापना करके ये रिशी भी भगवान के कैला सिधाम को चले गए इसलिए तीर्थ का नाम सारस्वत तीर्थ पड़ा इसके समीप ही मरकटेश्वर तीर्थ ये युदिश्टिर माराज ने कहा कि भगवन नाम तो बड़ा अठपटा लगता है आप इस तीर्थ के बारे में भी विस्तार से समझाओ मारकटेश्वर रुशी ने कहा सुनो इस वेदा के संगम पर यहां के वन में एक वानरी मरकटी नाम की वानरी रहती थे और वानर जाती तो वैसे ही चंचल होती है एक वार उचल कुद करते करते बांस की जाड़ी में चली गई और उस बांसों के बीच से निकलने का प्रियास किया तो उन बांसों में जाके फस गई बहुत कोशिश करने पर जब नहीं निकली तो उसकी गरदन से धड़ अलग हो गई और उसकी खोपड़ी जो है बांसों के जुंड में फस गई और वो धड़ नर्बदाजी के जल में गीर गया जब उसका सरीर नर्बदाजी के जल में गया तो अगला जन्म उसको राजा के महल में हुआ राज कन्या बन करके आई किन्तु उसका मुख जो था वानरी जेसा था उस नर्बदाज के जल का इस पर सका पुन्य के कारण उसको राज कुल में जन्म हुआ और उसी पुन्य के प्रभाव से महराज सत्य सेन की धर्म पत्मी हुई शरीर बहुत सुंदर गिन्तु मुख उसका वानरी का था एक समय महराज सत्य सेन आखेट खेलने के लिए वन में गए साथ में अपनी राणी को भी ले गए इन राणी का नाम था स्रंगार वल्लरी आओ तो सही गिर धर आओ तो सही माधोला मन तिर पे मेरा वै एकली खड़ी रे मेरा वै एकली खड़ी एकली खड़ी रे मेरा वै एकली खड़ी रे मेरा वै एकली खड़ी जा बड़ा तार तू बड़ा है तेरा जाए जा बड़ा तार तू आयो जरन की हार वोले तार तार हूँ आयो जरन की हार वोले तार तार हूँ केलाश के निवाश नमो बार बार हूँ केलाश के डिवाश नमो बार बार दो नमो बार बार हूँ आयो जरन की हार वोले तार विचारी देव हे ब्राह्मन देवतां में चोदा वर से वनवन भटक रहे हैं शरीर पर वलकल वस्त्र धारन किये वे आयुद धारन करके जटा जुट हो करके नंगे बदन नंगे पेर से वनवन भटक रहे हैं मेरे प्रभू से में क्या मांगा तो नावन ने क्या मांगा ये प्रभू जिदी गुरु दक्षिना देना चाहते हो तो मेरे सकल कुटुम्ब को मोक्ष प्रदान करा देना उनका उद्धार कर देना राम जी ने मन ही मन गुरु दक्षिना दे दी रावन ने जानकी को इशारा किया जानकी मैया वहां से उठकर पुश्वक विमान में बेट करके पुनह लंका में आगे इसे बोलते हैं नीती नियम और आजकल कभी कोई ब्रामन एक लड़की को यहां से ले जाए और वो ब्रामन कभी गलती से भी गाउन ले करके समुद्ध के तट पर आ गए अब राम जी की इच्छा है कि यहां में रामेश्वर की स्थापना करो अपना सुझाओ सुगुरी आदी सब वानरों को दिया सबने सहमती दी राम जी ने रामेश्वर की स्थापना कराने की तैयारी करी पर राम जी ने कहा कि भाई इस कर्म को संपन करवाने की लिए ब्रह्म देवता की अवशकता होती है तुम ब्राह्मन की खोज करके लाओ कौन इसकी स्थापना करवाएगा तब हनुमान जी ने कहा प्रभो अयोध्या जाता हूँ वशिष्ट जी को ले करके आता हूँ उनके हाथ से यहाँ पर रामेश्वर की स्थापना कराएगे राम जी ने का नई हनुमान वशिष्ट जी को नहीं लाती है इस छेत्र का जो ब्राह्मन है उनको ले करके आओ उनके हाथ से यहाँ पर रामेश्वर की स्थापना होना चाहिए जामन्त ने सुझाओ दिया कि प्रभो मैं एक सुझाओ देता हूँ मेरी दुष्टता को शमा करना गलती हो तो मुझे डाटना मत इस छेत्र में रावन से बढ़ करके कोई ज्यानी ब्राह्मन नहीं जो रामजी का परम सत्रू है उनकी भारिया को हरन करके ले गया है और जामन्त क्या बोलते हैं कि उससे ज़्यादा विद्वान ब्राह्मन कोई नहीं मेरी सहमती से रावन के हाथ रामेश्वर की स्थापना करवानी चाहिए रामजी ने कहा कि जामत जी आपने बहुत अच्छी बात के किन्तु महाँ जाएगा कौन क्योंकि पेले हनुमान जी जाकर के लंका को उजाड आया है अब कोई दूसरा वानर जाएगा तो रावन उसको हनुमान जी समझ करके बांद लेगा बंदी बना लेगा जामजी ने का प्रभू आपकी अग्या हो तो मैं जाओं कि रावन मेरा मित्र है मेरी बात को मानता है जामजी लंका को जाने लगे बड़ा विशाल शरीर लंबी चोड़ी भुजाएं लंबी चोड़ी चाती ऐसा लगता है मानो काला कोई पहाड लंका को डहाने के लिए जा रहा है जिसे लंका पूरी में प्रवेश किया द्वारपालों ने जाकर रावन को सुचना दी महराज महराज कोई एक रीच आप से मिलने के लिए नगर में आया है जामबंत अपना नाम बताता है रावन ने का जामबंत आया है अरे मेरा मित आया है सोयम उसकी आगवानी करने के लिए रावन आया सभा में ले गया बीठाया और कहा कि कव जामबंत कैसे हो मेरे शीवीर में कैसे आ गए। क्या रावन। राम को छोड़ करके मेरे पास आये हूँ। रावनने कहा नहीं जामंत की नहीं मित्र रावन मैं तो तुम्हे आमनत्रण देने आया हूँ। किस बात का आमनत्रण कि जामन्त ने कहा कि मेरे प्रभु राम जी रामेश्वर की स्थापना कर रहे हैं और शीव जी के तुम परमभक्त हो तुमारे से बढ़कर आज संसार में शीव का परमभक्त कोई नहीं है तुम विद्वान ब्रामन हो तो मेरे प्रबु चाहते हैं कि उनकी इस्था अपना तुमारे हाथ से हो तुम महा के अचार्य बन जाओ तो रावन ये भी जानता है कि मेरे मृत्यू राम के हाथ होना है और मैंने उनकी पत्नी को हरण कर लिया है राम चाहे तो मुझे वहाँ पर भी मार सकते हैं पर वो मर्यादा पुर्शु अत्तब नीती के विरोध कोई काम नहीं करते हैं नीती के अनुसार चलते हैं और मैं अज्यानी हूँ मैं नीती धर्म नहीं मानता हूँ पर मेरे कुल का उद्धर करवाना है तो मैं आज जाकर राम के दर्शन पेले कर लूँ भरी आँखों से उनके दर्शन कर लूँ युद्ध में तो मैं उनको शत्रू मानूंगा मैं राम नहीं मानूंगा रामण ने कहा जामवंद जी ठीक है मैं नियत समय पर पहुँच जाओंगा सबसंबान वे जामवंद जी को मां से विदा किया जामवंद ने सबसमाचर राम जी को स्रवन करवा दिया राम जी तयारी करने लगे रावन जैसे ही में जामवंद जी गए वेसे ही अशुक वाटिका में गए और जानकी को प्रणाम करके कहा बेटी तुम तैयार हो जाओ राम मेरे शत्रों ये तो क्या हुआ जब वो नीती का पालन करते हैं तो मैं भी नीती का पालन करूँगा नियमों का पालन करूँगा क्योंकि कोई भी यग्य अनुस्ठान में ग्रहस्त यदि करता है तो बिना पत्नी के नहीं करता है पत्नी की उपस्तिती अनिवारिय है जबी तो हमने दोनों को पति पत्नी को यहां पर बिठाया है यह जमान तो देवी तुम मेरे साथ पुश्पक विमान में बेट जाना और वहां भी तुम मेरे आधिन रहोगी जैसे ही वहां कार्य संपन्न हो उनहां आ करके मेरे पुश्पक के मान में बेट करके लंका में आ जाना मेरा मित्र जामन तो मुझे निमंतरन देने आया तो मेरे मित्रता का फर्ज़ बनता है कि मेरे मित्र को अपनी मित्रता से सम्मान करना पुश्पक विमान में बेट करके जानकी को लेकर रावन पहुँच गया जानकी को बोला कि तुम पुश्पक विमान से अभी मत उतरना जब में तुमें बुलाऊं तब उतर करके आ जाना जाकर के रावण ने राम को देखा लक्षमन जी की भुजाय फटपड़ाने लगे आँखों में कुरोध भरने लगा रावण जी ने चूप कर दिया रावण लक्षमन जी को की तुरुको भी लक्षमन जी चाते रेस को यहीं अभी वद कर दूँ और मैं अता जानकी को ले आऊँ अच्छा मोका है रावन हमारे पास है राम जी ने रोक दिया आसन पर यजमान को बिठाने लगे तो रावन ने राम से कहा कि यजमान अपनी पत्नी को बुलाओ क्योंकि पत्नी के बिना तो यग्य संपन नहीं होगा राम जी ने कहा कि एक रावन नाम का दुष्ट मेरी पत्नी को हरन करके ले गया है उस समय राम जी के निगहा में रावन ब्रामन के रूप में आया था आचार्य के रूप में आया था ब्रह्म देवता के रूप में आया था भगवान उसको रावन नहीं देख रहे थे कि रावन है और मेरी पत्नी को हरन करके ले गया है आज मेरे गर ब्रह्म देवता आये हैं ब्रह्मन आया है आचारी आये है तो उनका सम्मान एक आचारी की भाती राम ने किया कहा कि है ब्रह्म देवता रावन नाम का राक्षस मेरी पत्नी को हरन करके ले गया है और रावन को मारने के लिए मैंने संकल्प लिया है कि यहाँ पर रामेश्वर की स्थापना करूँगा और रामजी रामेश्वर से आशिरवाद लेकर के रावन को मारने के लिए संकल पितल लेने वाले हैं हे ब्राह्मन देवता रावन को मारने के लिए तुम्हे रामेश्वर की स्थाप ना कर रहा है रावन ने का यजमान यह जमान का संकल पएदी पवीत्र है पावन है तो मैं भी रामन ब्रामन हूँ मैं आचार्य हूँ आपने मुझे इस पद पर बिटाया है तो मेरा भी कुछ फर्ज बनता है जाओ जानकी को लेकर क्याओ पुश्पक विमान में बैठी है जानकी माता पुश्पक विमान से उतर करके जमीन को देखती देखती रामजी की बगल में आकर के बेड़ गई पर निगाह से रामजी को नहीं देखा उसमें उसने भी अपनी मर्यादा का पालन किया मैं आधीन हूँ मैं रावन के आधीन हूँ मैं राम को कैसे देख सकती है रावन ने रामेश्वर की स्थाफना कराई राम जी ने कहा है आयो चरण पिहार बुले तार तार हो आयो चरण पिहार बुले तार तार हो के लाज गुशन आयो चरण पिहार देख सकते है आयो चरण तिहार भुले तार तार हूँ आयो चरण तिहार भुले तार तार हूँ मेगनाद ने बिंजाचल परवत पर जाकर भगवान शीव जी की आराधना प्रारंब कर दिए भगवान उसके तब से उसकी आराधना से संतुष्ट हुए संमु प्रकट होकर के काहा कि है बत वर मांगो मेगनाद ने का प्रभो मैं सदा आपकी सेवा में सब लगन रहूं मुझे ये वरदान दी प्रसंद होकर शीव जी ने उसे दो शीव लिंग दिये जाओ इनको ले जाओ अपने महल में इनकी सापना करके इनकी पूजा करना इनकी पूजा करने से मेरी पूजा हो जाएगी और सदेव में तुम पर प्रसंद रहूंगा मेगनाद दोनों शिवलिंग को लेकर के वहां से जाने लगा और नर्मदा के इस तट पर आया और उसके हाथ से एक शिवलिंग नर्मदा जी के जल में गीर गया मेगनाद ने विचार किया कि शिवलिंग की इच्छा यहीं पर रहने की है इसलिए उसने यहां पर उसके शिवलिंग को इस्थापित कर दिया और पूजा अर्चना करके दूसरे शिवलिंग को लेकर के लंका में चला गया जब से इस तीर्थ का नाम मेगनाद तीर्थ पड़ गया मेगनाद तीर्थ से दो मिल की दूरी पर गौर वारता नदी का संगम है जिसे गोयद नदी का संगम भी केते हैं उसका अब ब्रौंश होते होते कल युग में गोई नदी बन गया यहां पर अंगनेश और शीव जी का इस्थाने यहां पर इस्नान करने से गाय का दान करने से वस्त्रदान करने से ब्रम भोज कराने से पित्रों की मुक्ति होती है इसे मनुरत तिर्थ भी कहते हैं जिसे मनुरत से हम महाँ पर जाकर दान करते हैं मानरवदा उन सब मनुरतों को पूर्ण कर देती है इससे तीन मिल आगे हम जाते हैं तो बिजासे नाम का तीर थाता है जिसे भुवती घाड़ भी केते हैं वरतमान में जिसको हम भुवती के नाम से जानती है युदिश्टिर माराज ने प्रश्म किया मुनिवर इस तीर्थ का नाम बिजासन तीर्थ क्यों पड़ा ये बिजासनी कौन है कौन सी देवी है मारकंडे रूशी केते कि राजन रावन शीवजी का परंभक्त था एक बार वो नर्मदा के तटपर आया और एकादस रुद्र और रुद्रानियों को भक्ति भाव सहीत पूजने लगा उसके पूजन करने से सब रुद्रानिया प्रसन्न हो गई उन्होंने रावन से कहा वर मांगो तो रावन की हजार पत्निया थी एक लाख फुत्र और सवा लाख नाति पोते थी रावन के इतना बड़ा कुपंब का मालिक था रावन रावन ने विचार किया कि अब मेरा परिवार बहुत बढ़ गया है परिवार पर रोक लगाना चाहिए तो उन उसने रुद्राणियों के सम्मुक याचना की कि अरे देवियों यदि आप मुझे प्रसन्न हो तो मुझे एक ऐसी पुत्री दो जो सब इस्त्रियों का गर्ब का भक्षन कर जाए अब रुद्राणिया तो बचन बद्दती उनको आभास नहीं ताकि रावन ऐसा भी वर्दान मांग लेगा उन रुद्राणियों ने बिजासनी नाम की रुद्राणी पुत्री के रुप में उनको प्रदान कर दी और अपनी पुत्री को लेकर के रावन लंका में गया जब से भी जासनी देवी मापर गई लंका में तब से महाबालग पैदा होना बंद हो गया जब भगवान राम जी ने रावन को मारा तब शंकर जी ने उस बिजासनी से कहा कि देखो तुमने बहुत सारे पाप कर लिये हैं अब तुम कैलास पर नहीं जा सकती तुमको इस पाप का प्राइस चित करना पड़ेगा तुमने अनेक स्थियों के गर्ब का भक्षण किया है इसलिए नर्मदा के इस तट पर जाओ और यहां पर रेकर के अपने पापों का प्रक्षालन करो और यहां पर रेकर के तुम तपस्या करो जब से यह बिजासनी देवी लंका से आकर यहां पर नर्मदा के तट पर रेकर के तपस्या कर रही है और अपने पापों को प्रक्षालन कर रही है तब से इस तीरित का नाम बिजासनी तीरित पड़ गया रावन जब जानकी को हरन करके लेके गया राम जी ने जब जानकी की खोच के लिए वानरों को भेजा हनुमान जी लंका में गए तो लंका में जाकर के जब देखा कि ये बिजासनी यहां के राक्षशों के बच्चों को मार रही है बिजासनी ने भगवान शंकर के रुद्र अउतार हनुमान जी को प्रणाम किया और कहा कि प्रभो और कितने दिन मुझे इस लंका में रहना पड़ेगा मेरा मन अभ यहां लंका में नहीं लगता है पर में वचन बद्ध हूँ तो शिग्र इस रावन का विनाश करवाओ और शिग्र मुझे यहां से मुक्ति प्रदान करो तभर मान्जे ने कहा देवी चिंता मत्क्रो बहुत शिग्रही रावन का वद होने वाला इसका समय अब बहुत नजीक आ गया है रावन की नगरी में जाकर हनुमांज ने लंका को जलाकर जब जानकी की खबर जाकर रामजी को दी रामजी बड़े प्रसन्न हुए असंक्य सेना के भैसे मुक्त होकर पुनह गंदर्व लोग को चला गया एसा ये पारम परम पवीत्र पावन तथ मा रेवा का हम सब को मुक्ती भक्ती प्रदान कराता है सच्ची है तू सच्चा तेरा दरवार माता राणिये ओ सच्ची है सच्ची है तू सच्चा तेरा दरवार माता राणिये ओ माता राणिये जै जै माता राणिये हो माता राणिये जै जै माता राणिये सच्ची है तू सच्चा तेरा दरवार माता राणिये सच्ची है तू सच्चा तेरा दरवार माता राणिये कर देरा दर दरवार माता राणिये जै कर दोस्तू सच्चा तेरा जै तू सच्चा तेरा दरवार माता राणिये क्या अग बहे के सी उलजन जब सर पर तेरा हाथ है हर दुख में हर संकत में माता तु हमारे साथ में हर दुख में हर संकत में माता तु हमारे साथ है हर दुख में हर संकत में माता तु हमारे साथ है तु प्यारी मा और जग तेरा संसार माता रानिये हो तु प्यारी मा और जग तेरा परिवार माता रानिये हो सच्ची है तु तु सच्चा तेरा दर पर माता रानिये सच्ची है तु सच्चा तेरा दर पर माता रानिये सच्ची है तु सच्चा तेरा दर पर माता रानिये एक दो रहे लाखो यहां कर आए बना कर टोलिया अपती जुगा खोले बिना भर कर गए हैं जोलिया एक दो रहे लाखो यहां आए बना कर टोलिया अपनी जुआ खोले बिना भर कर गए हैं जोलिया अपनी जुआ खोले बिना भर कर गए हैं जोलिया पर तुप मिलता है करके तेरा गुड़ कान माता रानिये हर हो माता रानिये जे जे माता रानिये सच्ची है तू सच्चा तेरा गर बार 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 रानिये सच्ची है तू सच्चा तेरा बार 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 रानिये सच्छी एफूर चाति अगर्वान अपरादे गुलि नर्मदा मैयादी यह राजार यह इतना पुनीत पावानत तिर्थ में जो मनुष्य सनान करता है विशेश परव पर पिंड दान करता है पित्रों के निमित ब्रह्म भोज कराता है तरपन इत्यारी जो कर्म करता है उसके पित्रों के मुक्ति हो जाती है है राजनित से जब हम आगे बढ़ते हैं छे मिल के आगे देव नदी का संगम आता है जिसको हम चिछली नाम सिप पहचानते हैं यहां से आगे बढ़कर हम लोहारदा पहुँच जाते हैं इस तीर्थ का भी बड़ा महत्म है और यहां पर परवत पर नरबदेश्वर वरुनेश्वर शीरों के शौर आदी मंदी रहें और यहां पर पांडों ने वनवास काल में यग्य किया था भगवान कृष्ण ने कहीं यग्य पांडों से नरबदा के तरट पर कराए था उन में से एक इस्थान ये भी है और यहां से जब आगे बढ़ते हैं तो तीन मिल की दूरी पर नाहिली नदी का संगम आता है जिसे केसर कुरा नाम से हम जानते हैं एक मिल की दूरी पर मोही कुरा नाम का जोगाम आता है जिससे सहस्त्र यग्या ख्यतीर्थ केते हैं प्राचिन काल में यहां पर भारगो रुशी निवास करते थे भुगो वंशी जो रुशी थे वे यहां पर निवास करते थे और उन्होंने यहां पर सहस्त्र यग्य किये थे जब से इस तीर्थ का नाम सहस्र अग्न्याख्य तीर्थ पड़ गया यहां से दो मिल की दूरी पर आगे जब हम पड़ते हैं तो कपाल मोचन नाम का तीर्थ आता है यहां पर कपालेश्व शीव जी की आरदना रिशी महत्माव ने की थी जिसे हम दत्वाड़ा के नाम से जाने जाते हैं दत्वाड़ा जो गाउं हैं वे कपाल मोचन नाम का तीर्थ है यहां से तीन मिल आगे बढ़ते हैं तो यहां पर छोटा वरधा नाम का घाटा ता है जिसे अगनी तीर्थ भी कहते हैं पूर्व काल्बे में यहां अगनी देव ने घोर तपस्या करके सिद्धी को प्राप्त किया था और पांच मिल आगे बढ़ते हैं पिपलोद घाट आता है और वहां से तीन मिल आगे बढ़कर के कसरावद घाटा जाता है यहां पर भी सहस्त्र यगन्य तीर्थ की के समान ही यहां का पुन्य बताया गया है यहां पर दक्ष प्रजापती के पुत्रों ने दीव्य सहस्त्र वर्षो तक तपस्या की थी और सहस्त्र यगन्य को करके सिद्धी को प्राप्त किया था ऐसा कहते हैं कि यहां पर जो कर्म करते हैं वो अन्य इस्थान में किये गए कर्मों से सव गुणा ज़्यादा फल मिलता है स्राद तरपन ग्रम बोज का महाद में अधिक है और यहां से तीर मील आगे बढ़ते हैं जो वहां पर रोहिनी तीरत नाम का इस्थान आता है महराजी दुष्टिर ने कहा इस तीरत का नाम रोहिनी तीरत क्यों पड़ा मरकंडे रुष्टि ने कहा कि नर्मदा के तट पर दोनों तटों पर पेले निशाद जाती कि ये लोग ज़्यादा निवास करते थे जिनको हम आजकल केवट जाती से संबोधित करते हैं उन निशादों में के यहाँ पर एक कन्या थी उस कन्या ने बड़ा दिव्यत तप किया था और तपस्या करते करते उसका सरीर छूट गया था तो यहाँ पर सरीर को छोड़ करके परवती माता की सखी बन गई थी और फिर भाग्य से वो दक्ष की पुत्री रुहिनी बन गई दक्ष प्रजापति ने अपनी सत्ताइस पुत्रियों का विवाह चंद्रमा के साथ किया था उनमें रुहिनी ये प्रदाहान थी और सत्ताइस पत्रियों में चंद्रमा रुहिनी से अत्यदिक प्रेम करते थे चंद्रमक का लगाव रुहिनी में ज़्यादा था उसनिया नर्वदा के तट पर तफस्या की इस कारण से इस तीर्थ का नाम रुहिनी तीर्थ पड़ गया जिसको हम आजकल राजगाट बोलते हैं जो हो इस्त्रियां सदाचार पुरुवक इस घाट पर जा करके इसनान करती है और रुहिनी तीर्थ में जाकर के भगवान शीव जी की पूजा करती है तो उनका सोभाग्य अटल हो जाता है कुवारी कन्याओं को सोभाग्य वर सुयोग्य मिलता है और जिनका विबाहा नहीं होता है एसी कन्याओं यहाँ पर जाकर पूजा करती है तो शिग्र उनका विबाहा संबंद हो जाता है समस्त कामनाओं को पूर्ण करने वाला यह रुहिनी तीर्थ है उन्हें सा जन्मों तक अखंड सोभाग्य की प्राप्ती होती होती है इसे बावन गंगा घाड भी कहते हैं जिसका अब प्रहुंश होते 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 बढवानी नाम का नगर पड़ गया पहले बढवानी का नाम बावन गंगा घाड था यहां के राजा ने सुन्दर नगर बनाया और अपने राज्य में इस तिर्थ को परमपुनित बनाने के लिए उन्होंने दत्तत्रे भगवान की स्थाफना की थी जो दत्तमंदिर आज में विराजमान है राजन यहां से जब हम आगे बढ़ते हैं तब हर परिक्रमावाशी की परिक्षा होती है निभ्यासी मिल तक यहां पर घना जंगल है उचे उचे पहाड है कोल किराद भील यहां पर निवास करते हैं और हर परिक्रमावाशी को लोट लेते हैं वहां से छे मिल की दूरी पर मेगनाथ नाम का तिरसा आता है मारकंडे रुशी केते हैं कि त्रेता युग में रावन का पुत्र महर सी पुलस्ते का पाउत्र मेगनाद हुआ रावन का विवाह विंद्याचल धिपती मयासुर की पुत्री मंदोदरी से हुआ और मंदोदरी ने एक पुत्र को जन्म दिया और जन्म लेते ही वो मेगवानी में गर्जना करने लगा उसकी गर्जन को सुन करके देवता घबडाने लगे प्रत्वी थर्थर कापने लगी दसो दिसाओं के हाथी चिंगाडने लगे बड़ा भयानक घोर शब्द प्रमांड में सुनाई देने लगा इसलिए इस पुद्र का नाम मेगनाध रगा गया झाल झाल झाल